पिछले पाँच सालों से नरेंद्र मोदी जी हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री हैं और पंद्रा बीस सबसे अमीर लोगों की वो सरकार चला रहे हैं आये थे आपसे वाइदा किया था पंद्रा लाक रुपए हर बैंक अकाउंट में डालूंगा दो करोड युवाओं को हर साल रोजगार दूँगा किसान को सही दाम दूँगा पाँच साल हो गए एक भी वाइदा पूरा नहीं हुआ उल्टा पंद्रा लोगों का उन्होंने पाँच लाक पच्पन हजार करोड रुपए कर्जा माफ किया है और यहां आप जानते हैं जो पहले आपको मिलता था मन्रेगा मिलता था वो भी बीजेपी के लोगोंने बंद किया तो पिछले पांच सालों उन्होंने आपके साथ हिंदुस्तान के गरीब लोगों के साथ आदिवासियों के साथ कमजोर लोगों के साथ अन्याय किया है और आप कॉंग्रेस पार्टी आपको नियाय देना चाहती है जो पांच साल उन्होंने आपका नुक्सान किया जो पांच साल उन्होंने आपका नुक्सान किया उस बात को मैं स्टेट से पहचानता हूँ मैं आपको कहना चाहता हूँ कि मैं इस बात को मानता हूँ कि पिछले पांच सालों में सबसे ज़ादा नुकसान हिंदुस्तान के आदिवासियों का नरेंद्र मोदी ने किया है और अगर पांच साल आपके साथ अन्याय हुआ है तो अगले पांच साल आपके साथ न्याय होना पड़ेगा जो आपके जेब में से चीना गया उससे जादा कॉंग्रेस पार्टी और मैं आपके जेब में डालेंगे अब मैं आपको बताता हूँ आपको बताता हूँ कैसे करा जाएगा नरेंद्र मोदी जी ने पंद्रा लाग की बात की किसी को नहीं दिया यहां कोई है जिसको पंद्रा लाग रुपे नरेंद्र मोदी ने दिया हो कोई है एक आदमी औरत जिसको नरेंद्र मोदी ने दिया नहीं चोकिदार चोड है अब देखिए पांच महीने पहले और ये बात हमारे जो आदिवासी भाई बेहन हैं आपको बहुत अच्छी लगेगी पांच महीने पहले मैंने कॉंग्रेस पार्टी के इकॉनोमिस्ट को बुलाया सीनियर नेताओं को बुलाया और उनसे कहा देखिए मैं एक काम करना चाहता हूँ मुझसे पूछते क्या काम करना चाहते हो मैंने कहा कि देखिए हिंदुस्तान में करोणों गरीब लोग हैं वो दिन भर काम करते हैं और देश की जो सरकार है वो उनकी मदद नहीं कर रही है मैं उनकी मदद करना चाहता हूँ नरेंद्र मोधी जी ने 15 लाग का जूट बोला मैं हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में पैसा डालना चाहता हूँ मैं हिंदुस्तान के आदिवासियों को मेसेज देना चाहता हूँ कि 2019 के बाद जो सरकार बनेगी वो आपकी सरकार होगी मैंने उनसे पूछा देकि एक बात बताईए पता कीजिए नरेंद्र मोधी ने 15 लाग का जूट बोला मैं आपसे नंबर चाहता हूँ लंबा भाशन नहीं किताब नहीं एक नंबर उन्होंने मुझे से पूछा कौन सा नंबर मैंने उनसे बोला मुझे वो नंबर चाहिए जितना पैसा मैं हिंदुस्तान के हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में डाल पाऊ हर महीने जाईए काम कीजिए तीन चार महीने बाद आईए मेरे पास मुझे एक नंबर दे दीजिए मैं जनता को वो नंबर बताऊंगा और वो ही नंबर उतना पैसा उनके बैंक अकाउंट में हर साल डालूंगा कुछी दिन पहले मेरे पास आए मुझे कहते हैं नंबर मिल गया मैंने का बताईए क्या है 72,000 मैंने उच्चों पूछा 72,000 क्या 72,000 रुपए कितने दिन में कितने लोगों को मुझे कहते हैं राहुल जी हिंदुस्तान की सरकार साल के 72,000 रुपए 5 करोड परिवानों को दे सकती है आपको पहले मनरेगा के लिए पैसा मिलता था सो दिन रोजगार 2019 के बाद चुनाओ के बाद आपको 150 दिन मिलेगा मगर आपको नियाए योजना से भी बिना कोई काम किये सीधा आपके बैंक अकाउंट में महीने का 6,000 रुपए साल का 72,000 रुपए 5 साल का 3,60,000 रुपए कॉंग्रिस पार्टी और में आपके बैंक अकाउंट में डालने वाले हैं आप सोचिए आप सोचिए नरेंद्र मोदी ने 15,000 रुपए की सचाई बता रहा हूँ 25 करोड लोगों को 5 करोड परिवारों को 5 करोड परिवारों को 5 साल के अंदर 3,60,000 रुपए गैरंटी करके मैं बैंक अकाउंट पे डालने वाला हूँ अच्छा यहां बहुत सारे पुर्श आये हैं महिलाएं भी आये हैं मुझसे गुस्सा मत होना जो पुर्श है मुझसे गुस्सा मत होना पैसा महिलाओं के बैंक अकाउंट में जाने वाला है एतिहासिक निन्ने किसी भी देश ने किसी भी देश ने अपने हर गरीब व्यक्ति को बैंक अकाउंट में पैसा कभी नहीं दिया है पहली बार इतिहास में हिंदुस्तान की सरकार हिंदुस्तान के सब गरीब लोगों के bank account में सीधा पैसा डालने जा रही है क्यों डाल रही है मैं आपको बताऊंगा क्योंकि नरेंद्र मोधी ने सीधा अनेल अम्बानी जैसे चोरों के bank account में लाकों करोड रुपए डाला है कुछ भी हो जाए मुझे कोई फरक नहीं पड़ता आप लोगे ने बहुत साह है पिछले पांच सालों में आपने नोट बंदी देखी आपके जेब में से पैसा निकला गबर सिंग टैक्स लागू हुआ आपके जेब में से पैसा निकला पूरा का पूरा पैसा नरेंदर मोदी चौकीदार ने अनिलमानी मेहूल चौकसी नीरव मोदी ललित मोदी विजय मालिया के जेब में डाले भाईयों और बहनों सत्तर साल में पहली बार पंदरा लोग हिंदुस्तान का एक लाख करोड रुपे चोरी करके भाग गए किसका पैसा था आपका पैसा था हिंदुस्तान के आदिवासियों का पैसा था कमजोर लोगों का पैसा था किसानों का मजदूरों का छोटे दुकानदारों का पैसा था उन्होंने पांच साल न्याय किया अब मैं पांच साल न्याय करने वाला हूँ नरेंद्रमोदी सर्जिकल स्ट्राइक की बात करते हैं कॉंग्रेस पार्टी गरीबी पे सर्जिकल स्ट्राइक करने जा रही है गरीबी को हिंदुस्तान से हम मिटाने वाले हैं किसान आये उनसे भी थोड़ा कहता हूँ नरेंद्र मोदी जी ने आप से कहा था कर्जा माफ करेंगे उन्होंने आप से कहा था सही दाम दिलवाएंगे उन्होंने कहा था आपके खेत के पास फूड प्रोसेसिंग फैक्टरी लगाएंगे कर दिया काम मिल गया आपको सही दाम कर्जा माफ किसने किया आपका कॉंग्रेस पार्टी ने कर्जा माफ किया यहां पे राजिस्तान में मध्यप्रदेश में 36 गड़ में चुना हो रहा था मैंने साफ बोला देखिए कुछ भी हो जाए दस दिन के अंदर राजिस्तान मध्यप्रदेश 36 गड़ के किसानों का कर्जा माफ होगा दस दिन ने लगे दो दिन के अंदर तीनों सरकारों ने सारे के सारे किसानों का कर्जा माफ करके दिखा दिया और नरेंद्र मुदी आते हैं कहते हैं पैसा कहां से आएगा हमने दिखाया पैसा कहां से आएगा नरेंदर मुदी सुनना चाहते तो मैं बताता हूँ अने लंबानी की जेव से आएगा फ्रांस के राश्टरपती ने बोला है आपका पैसा था 45,000 करोर रुपए अने लंबानी का करजा उसने वापिस नहीं दिया है मगर हिंदुस्तान का किसान अगर 20,000 रुपए का करजा वापिस नहीं देता है तो उसे जेल में डाल देते क्या यह आपको सही लगता है कि हिंदुस्तान के अरब पती जितना भी करजा लेना चाहे लेले बैंक से वापिस ना दे और वो जेल ना जाए और हिंदुस्तान का किसान आदिवासी 20,000 रुपए ले करजा और करजा वापिस ना दे एक दम वो जेल जाए क्या है आपको ठीक लगता है निया लगता है आपको क्या हमने निन्ने लिया है एतिहासिक निन्ने 2019 के चुनाओ के एक दम बाद कानून बदला जाएगा हिंदुस्तान का कोई भी किसान कोई भी किसान करजा ना लोटाने के लिए जेल में नहीं जा पाएगा अगर आप चाहते हैं कि हिंदुस्तान के किसान जेल जाएं तो पहले आप उस चोर अनेलंबानी, निरभ मोदी मेहल चोकसी, विजएब मालिया को उनको अंदर करिए, फिर हम हिंदुस्तान के किसानों की बात करेंगे, अगर आप उनको अंदर नहीं करोगे, तो हिंदुस्तान का कोई भी किसान करजा ना लोटाने के लिए जेल में नहीं जाएगा यहाँ पे बहुत सारे आदिवासी युवा है बिजनस चालू करना चाहते हैं धंदा करना चाहते हैं मैं आपके लिए एक एतिहासिक निर्णे लेने वाला हूँ जब भी आप बिजनस चालू करना चाहते हो, धंदा चालू करना चाहते हो, आपको सरकारी डिपार्टमेंट में पर्मिशन लेनी पड़ती है 5-10 डिपार्टमेंट में जाके पर्मिशन लो पहले हर डिपार्टमेंट में जाना पड़ता है पूछना पड़ता है भईया मैं बिजनस चालू करना चाहता हूँ मुझे पर्मिशन दो एक के बाद एक department में जाते हो हमने निन्ने ले लिया है 2019 के बाद किसी भी आधिवासी युवा को किसी भी युवा को किसी भी राजिस्तान के युवा को किसी भी सरकारी department से कोई permission लेने की जरूरत ने है पहले आप जा के अपना दंदा चालू करो आप अपना धंदा चालू करो काम शुरू करो युवाओं को रोजगार देना शुरू करो और तीन साल बाद जब आपका बिजनस त्यार हो जाएगा जब आपके लिए 30-40 युवाओं काम करेंगे तब आप जाके सरकारी डिपार्टमेंट से परमिशन लो नरेंद्र मोधी जी ने दो करोड युवाओं को रोजगार देने की बात की थी यहां कोई है युवाओं जिसको नरेंद्र मोधी ने रोजगार दिया कोई एक है यहां पर एक नहीं है वो जूट था मैं आपको यहां जूट बोलने नहीं आया हूँ 15 लाग रुपे की बात नहीं करूँगा 3,60,000 रुपे की बात करूँगा मगर मैं आपको बताता हूँ 2 करोड युवाओं को रोजगार देने की बात नहीं करूँगा मगर सच बता दूँगा हिंदुस्तान की सरकार के 22 लाग नौकरियां खाली पड़ी है एक साल के अंदर 22 लाग युवाओं को हम वो नौकरियां दिलवा देंगे सरकारी नौकरियां दिलवा देंगे 10 लाग युवाओं को पंचायतों में रोजगार दिया जा सकता है हम 10 लाग युवाओं को पंचाय तुम्हें रोजगार दिलवा देंगे मगर हम आपसे यहां जूटनी बोलने आए हैं हम आपसे रिष्टा बनाने आए हैं नमें आता है वो बोल जाते हैं पंदरा लाक रुपए दूँगा ब्रस्ट अचार के खिलाफ लड़ाई लड़ूँगा किसानों को सही दाम दूँगा जो भी दिल में आता है वो कह देते हैं मैं आपसे सिर्फ सच बोलूँगा और जो आपने यहां सुना चाहे वो नयाय योजना 72 हजार रुपए हो चाहे वो 22 लाक युवाओं को रोजगार देने की बात हो चाहे वो किसान की मदद करने की बात हो वो यहां आपको सच सुनाई देगा आकरी दो चीज़े किसानों की मैंने बात की मैंने कहा कि कर्जे के लिए आपको जेल में नहीं डाला जाएका एक और बात आपके लिए मैं कहरना चाहता हूँ हिंदुस्तान में हर साल बजट पेश किया जाता है पार्लिमंट हाउस में हिंदुस्तान का बजट रखा जाता है कितना पैसा किस चीज में हिंदुस्तान की सरकार डालेगी हमने किसानों से बात की, किसानों ने हमें कहा कि हमारे ले ले भी आप एक अलेदा बज़ट बनाई है अलग बज़ट किसानों का बनना चाहिए तो हमने निन्ने ले लिया है 2019 में दो बज़ट बनेंगे एक नाशनल बज़ट बनेगा देश का बज़ट बनेगा और दूसरा हिंदुस्तान के हर किसान का आदर करने के लिए स्पेशल किसान बज़ट बनेगा उसमें आपको साल के शुरुआत में ही पूरा गपूरा बता दिया जाएगा MSP कितनी बढ़ाई जाएगी कहां कहां फूड प्रोसेसिंग के कार खाने लगेंगे क्या दाम मिलेगा आपको मौफजा कितना मिलेगा कर्जा माफ होगा तो कितना होगा पूरा का पूरा आपको साल के शुरुआत में ही पता लग जाएगा दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा हम चाहते हैं कि जो आपके दिल में डर्द है डर है वो मिटे और इसलिए हमने आपसे बात करके आपसे पूछ करके आपके लिए हम निर्णे लेने जा रहे हैं आप जानते हो कि कॉंग्रेस पार्टी गरीबों की पार्टी है कमजोर लोगों की पार्टी है हम 15 उदियोग पतियों की पार्टी नहीं है नरेंद्र मोधी जी ने आपके साथ अन्याई किया मैं आपको स्टेट से गैरंटी करके कहता हूँ हम आपको न्याई देंगे आदिवासियों को न्याई देंगे आपकी जमीन की लड़ाई कॉंग्रिस पार्टी लड़ी थी याद रखिए जमीन अधिकरन बिल हम लाए पेसा कानून हम लाए आदिवासी बिल हम लाए आपका जल, आपकी जमीन, आपके जंगल की रक्षा करने का कानून नरेंद्र मोदी जी ने नरेंद्र मोदी जी ने आपका जल, आपका जंगल और आपकी जमीन चीनने का काम किया हम आपकी जमीन आपका जल और आपके जंगल का रक्षा की रक्षा करेंगे